झारखंड वासियों, जोहार। लोकतंत्र का महापर्व, झारखंड का यह चुनाव अब समाप्ति की ओर है। इस प्रतिस्पर्धा में इंडिया गठबंधन के सभी क्रांतिकारी साथियों को और राज्य की जनता को अपनी ओर से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हुए ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। साथियों, ये चुनाव सिर्फ चुनाव मात्र नहीं है। ये चुनाव लोकतंत्र का एक ऐसा पर्व है जिस पर्व को इस देश के सभी जाति धर्म के लोग, अमीर, गरीब, किसान, मजदूर, नौजवान, बूढ़ा, बुजुर्ग, दिव्यांग, सभी लोग इस पर्व में हिस्सा लेते हैं और सभी का महत्व एक जैसा है। आज इस महापर्व को झारखंड वासियों ने बड़े उत्साह के साथ मनाया और जिस आशा उम्मीद हमारे इंडिया गठबंधन के ऊपर राज्य की जनता ने रखी है, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आने वाला समय में आपका यह विश्वास हम टूटने नहीं देंगे। इस महापर्व के इस अंतिम घड़ी में इस राज्य की जनता ने इस लोकतंत्र की जो परिभाषा है, अनेकता में एकता, भाईचारे का, सौहार्द का, जो ये संदेश इस चुनाव के माध्यम से निकला या निकल रहा है, निश्चित रूप से देश की जनता इसको बहुत गंभीरता से लेगी। आज इस लोकतंत्र के महापर्व को जितने भी हमारे प्रतिस्पर्धा में उतरे हमारे दल के लोग, उनको भी मेरी ओर से बहुत बहुत शुक्रिया, आभार कि आप सब लोगों ने इसका हिस्सा बने।
निश्चित रूप से हम सबको इस महापर्व के प्रति हर समय, हर चुनाव में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेने की आवश्यकता है। हमारे संविधान निर्माताओं ने, बाबा भीमराव अंबेडकर जी ने एक ऐसा ताकत दिया है जिसके बदौलत देश में, राज्य में कर रहे शासन और सत्तासीन लोगों से सवाल जवाब करते हैं। पाँच साल में एक बार हर एक को सरकार से सवाल पूछने का मौका मिलता है और जवाब भी इसी मत के माध्यम से वो लेना चाहते हैं। निश्चित रूप से इस राज्य की जनता को हम आश्वस्त करना चाहेंगे कि हमारा प्रयास होगा कि हमारी सरकार की जो नज़रें हैं, जो आवाज़ है और जो काम है, इस राज्य में खड़े अंतिम व्यक्ति तक पहुंचे। हम सब जानते हैं झारखंड देश का सबसे पिछड़ा राज्य है, बहुत बड़ी चुनौती है और हम सब मिलकर ये संकल्प लें, मिलकर हम काम करें और मिलकर इस संकल्प के साथ आगे बढ़ें कि इस पिछड़ेपन का कलंक को हम सब मिलकर धोएंगे, खत्म करेंगे और अग्नि अग्रणी राज्य के पायदान में हम खड़ा होने का भरपूर प्रयास करेंगे। हमारा संकल्प होगा कि राज्य के अंतिम व्यक्ति तक, चाहे वो महिला हो, पुरुष हो, नौजवान हो, किसान हो, मजदूर हो, हर वर्ग का हो, उन तक सरकार की सोच पहुंचे, सरकार की आवाज़ पहुंचे, सरकार की योजनाएं पहुंचे।
साथियों, अनेकता में एकता इस देश की ताकत है और राज्यों की भी ताकत है। देश को, राज्य को कोई एक आदमी अकेले नहीं ले के आगे बढ़ सकता। उसको सभी लोगों का साथ, सभी लोगों का सहयोग की आवश्यकता पड़ती है, हर वर्ग की पड़ती है। इसीलिए उद्योग हमारे लिए जितना महत्वपूर्ण है, खेतीबाड़ी भी हमारे लिए उतना ही महत्वपूर्ण है। हमारे राज्य की स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार हम कैसे उत्पन्न कर सकते हैं? सरकार के साथ साथ हमारी राज्य की जनता भी इस विषय पर हमें अपने सुझाव दे सकती है, सरकार को सुझाव दे सकती है। तो कई सारी बातें हैं और हम बिल्कुल इस झारखंड के भावना के अनुरूप इस राज्य की समस्याओं को जड़ से समाप्त करने का हर प्रयास किया करेंगे और इन सब में आप हमारे हिस्सेदार के रूप में काम करेंगे, रहेंगे और साथ चलेंगे। साथियों, और विशेष नहीं कहते हुए, और अब फिर से एक नई ऊर्जा, नई ताकत के साथ अबुआ दिसोम, अबुआ राज और हमारे पूर्वजों का संघर्ष और उनकी सोच इस राज के प्रति कि सोना झारखंड, हीरा झारखंड, अब ये सिर्फ कहावत नहीं, हकीकत में हम इसे बदलने का प्रयास करेंगे। और हर एक राजवासियों के चेहरे पर मुस्कान लाने का हर वो प्रयास होगा जो इस राज्य की हमारी जनता को आवश्यकता है। साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार इस महापर्व में हमारा सहयोग देने के लिए।
राज्य अत्यंत पिछड़ा है। पिछड़ा और गरीब हमेशा संघर्ष करता रहा है। तो राज्य भी कई संघर्षों के साथ हमें 2000 ईस्वी में, में अलग राज मिला। अब ये राज पूरी ताकत के साथ एक नए और विकसित राह की ओर आगे बढ़ेगा। मैं आप सभी को आश्वस्त करना चाहूँगा कि आप हम पर विश्वास रखें और इस सरकार के पास संवेदनशीलता भी है, भावनाएं भी है और आपके भावनाओं के साथ सदैव हमारी सरकार खड़ी रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। सबको जोहार।